Welcome guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट वीडियो में। देखो मार्केट ना डेली न्यू हाइज बना रही है, आज भी हमने मार्केट में न्यू हाइज बनाए एंड मार्केट ऐसी जगह है जहां मार्केट ने पहले कभी काम नहीं किया, तो ऐसी जगह लेवल्स और सेटअप निकालना बहुत मुश्किल होता है। लेकिन इस मार्केट में भी जब मार्केट ऐसी जगह है वहां भी हमने आपको ऐसे गजब के लेवल्स दिए थे। कल दो न्यू लेवल्स दिए थे मैंने आपको, Nifty में एक दिया था और एक bank nifty में, और उन्हीं दोनों लेवल से आज बोथ Nifty bank Nifty में ट्रेड बने और मॉर्निंग में एक शार्प डिप आया, लेकिन वो डिप एग्जैक्टली हमारे उन्हीं लेवल्स तक आया था, उसी सपोर्ट लेवल तक आया और वहीं से बाउंस बैक देखने को मिला। तो ऐसी मार्केट में भी हम आपको मैजिकल लेवल्स दे रहे हैं। होप आपने लेवल्स को यूज़ करके अच्छे ट्रेड्स बनाए होंगे। अब कल Nifty bank Nifty दोनों की ही एक्सपायरी है। वैसे तो Nifty की एक्सपायरी थर्सडे होती है, लेकिन थर्सडे हमारी मार्केट क्लोज्ड है, तो कल है दोनों की ही एक्सपायरी। तो कल क्या सेटअप यूज़ कर सकते हैं Nifty bank Nifty दोनों में, क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स होंगे, कैसे आप ट्रेड्स बना सकते हैं, सारी चीज़ों की इस वीडियो में बहुत ही डिटेल में बात करने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले चैनल पे नए हैं, आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब ज़रूर कर ले अगर आप डेली ऐसी वीडियो मिस नहीं करना चाहते। चलिए एनालिसिस पार्ट पे आते हैं। Nifty की बात करते हैं पहले, क्या हुआ मार्केट में, क्या हमारी डिस्कशन थी, फिर कल के सेटअप पे भी आएंगे। अब देखिए मॉर्निंग में गैप अप ओपनिंग, लेकिन मॉर्निंग में ही रेड कैंडल बनने लगती है। अब अच्छी चीज़ है रेड कैंडल बनने लगती है तो, क्योंकि हमारे पास इसके अबव लेवल्स नहीं थे, कैसे ट्रेड्स बनेंगे, हमें तो लेवल के पास एंट्री चाहिए थी तब ट्रेड बनेगा। मॉर्निंग में क्लियर कट फॉल, और फॉल में हम आ जाते हैं हमारे लेवल पे। लेवल हमने आपको बताया था twenty two six ninety, perfect fall आया, लेवल पे आई मार्केट, लेवल ने यहाँ पे सपोर्ट लिया और यही क्लियर डिस्कशन थी कि इस लेवल से अगर मार्केट इस लेवल के अबव जाएगी, होल्ड करेगी, तो यहाँ से बुलिश ट्रेड्स हैं और वो आप बुलिश एंट्री बना सकते थे। और सिंपली टारगेट के लिए मैंने आपको बताया था ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज़ करना है। देखो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस की तो कहानी थी, लेकिन इसके साथ साथ एक और तरीका भी था जहां बिल्कुल टॉप पे आप एग्जिट हो सकते थे, वो भी मैं आपको बताऊंगा। पुराने लोगों को तो पहले से ही पता होगा। देखो यहाँ से बुलिश एंट्री है, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आपको अच्छी रैली कैच करा रहा है क्योंकि बिल्कुल बॉटम से सिर्फ ग्रीन कैंडल्स बन रही है, तो अच्छी खासी रैली आप कैच कर सकते थे। सेकेंडली भाई दोबारा ये हाई कहाँ बना है, कहाँ बना मार्केट का टॉप, हमारी फर्स्ट कैंडल वाला रूल अगर आपको पता होगा तो उसी के अकॉर्डिंग ये टॉप बना है। अगर मॉर्निंग की फर्स्ट कैंडल से कोई डे हाई या डे लो बनता है, वो बाद में भी लेवल काम करता है। उसी के अकॉर्डिंग ये जो रैली तो आई, लेकिन उसी के अकॉर्डिंग दोबारा यहाँ मार्केट का टॉप बना। यहाँ पे आपको पता था, यहाँ पे आप अपने ट्रेड से एग्जिट हो सकते हैं जो आपका बुलिश ट्रेड है। एंट्री तो ट्वेंटी टू सिक्स नाइन्टी से थी, और ये रूल भी मैंने आपको पहले भी सिखाया हुआ है। जो लोग नए हैं जिन्हें नहीं पता है वो लोग इस चीज़ को ध्यान रख सकते हैं कि अगर मार्केट आए सेम लेवल पे और वहाँ रिएक्ट कर रही है ना, रेजिस्टेंस फेस कर रही है, एग्जिट हो जाओ। मार्केट डायरेक्शन देगी। अगर डायरेक्टली बुलिश कैंडल बन जाती है अब तो कोई यूज़ नहीं है, लेकिन भाई मार्केट यहाँ आ रही है, रेजिस्टेंस फेस कर रही है, लेवल का रूल तो मैंने समझा ही रखा है, देख लो, हाँ भाई उसी लेवल पे मार्केट रिजेक्शन फेस कर रही है तो एग्जिट कर लो, प्रॉफिट बुक कर लो, क्या दिक्कत है इसमें। तो बिल्कुल मॉर्निंग में बॉटम से टॉप तक आप ये रैली कैच कर सकते थे। एक अच्छी डिसेंट रैली थी ऑलमोस्ट सिक्सटी सेवेंटी पॉइंट्स की, तो ठीक ठाक प्रॉफिट बन जाता है। फिर यहाँ पे टॉप लगा मार्केट का और यहीं से मार्केट में फिर रिवर्सल आता है। और यह एंट्री का एक और रीज़न भी था, सेम टाइम पे bank Nifty भी अपने सपोर्ट पे था, Nifty भी अपने सपोर्ट पे, सेम एग्जैक्ट सेम टाइम पे bank Nifty भी अपने सपोर्ट पे था, तो इसलिए भी मार्केट में रैली आई। अब जब सेकंड टाइम फॉल आता है, इस बार हम लेवल के बिलो भी जा रहे हैं, तो यहाँ रिवर्सल का साइन नहीं मिला है। मैंने आपको क्या बताया था, मार्केट खुद आपको रिवर्सल का साइन देगी। एक कैंडल लेवल के बिलो क्लोज हुई, नेक्स्ट कैंडल भी लेवल के बिलो ही क्लोज हुई है, तो यहाँ पे कोई रिवर्सल नहीं था। और फाइनली हमने दोबारा इसे कंफर्मेशन के साथ लेवल को ब्रेक किया और फिर फर्दर फॉल देखने को मिला हमें Nifty में। तो देखो जो भी trades हैं, पहली चीज़ एंट्री लेवल पे बनानी है और सेकंड चीज़ जैसे मार्केट आपको डायरेक्शन दे उसके अकॉर्डिंग ट्रेड बनाना है। मार्केट लेवल को ब्रेक कर रही है तो कंटिन्यूस मूव आएगा और लेवल को होल्ड कर रही है तो रिवर्सल वाला ट्रेड बनेगा। तो यही सिंपल सेटअप था। Nifty में बहुत अच्छे से लेवल ने काम किया, एक ही नया लेवल बताया था उसने काम किया, उसके अकॉर्डिंग trades बने। Bank Nifty में तो मैजिकल था यार, बिल्कुल बॉटम। आप देखो इससे मैजिकल क्या होगा, यहाँ भी गैप अप ओपनिंग मॉर्निंग में डिप आ रहा है, लेकिन बॉटम देखो आप, क्या इससे परफेक्ट लेवल कोई हो सकता था। 48,625 हमारा एंट्री लेवल था यहाँ पे, इस लेवल के अबव हम बुलिश हैं। मॉर्निंग में डिप आया, लेवल को मार्केट ने होल्ड किया, मैं यहाँ पे ग्रीन कैंडल से मार्केट ने साइन दे दिया कि लेवल को मैं होल्ड कर रही हूँ। अब बनाओ यहाँ से बुलिश ट्रेड, सिंपल इसी लेवल से बुलिश ट्रेड था। और देखो फिर गजब की रैली आई है, ऑलमोस्ट 300 पॉइंट्स का अपमूव देखने को मिला है। और यहाँ भी टारगेट नहीं रखना था, मैंने क्या बताया था, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज़ करो और रैली को कैच करो। ईजिली आप 300 पॉइंट्स की रैली कैच कर सकते थे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज़ करके, क्योंकि मिड में कहीं भी कोई बड़ा डिप नहीं आया है इस कैंडल तक, यहाँ तक, और ईजिली 300 पॉइंट्स का अपमूव है। एक्सपायरी से एक दिन पहले बहुत अच्छा ट्रेड आप यहाँ पे बना सकते थे। अब यहाँ पे एक सवाल आता है, वो भी मैं आंसर कर देता हूँ अगर आपके माइंड में डाउट होगा कि भाई हमने Nifty में बात की कि फर्स्ट कैंडल का हाई लेवल वर्क कर रहा है बाद में, ऐसा bank Nifty में क्यों नहीं हुआ? उसका आंसर यहाँ पे आपको दिख रहा है। अगर मार्केट इस लेवल पे आके रेड कैंडल बनाती, ठीक है, तो फिर मार्केट बता रही है यहाँ पे बुक कर लो, लेकिन यहाँ डायरेक्टली लेवल को हमने ब्रेक कर दिया है, तो वो बुक वाली एंट्री ज़रूरी नहीं है, मार्केट ही आपको डायरेक्शन देगी। पहली चीज़ लेवल ज़रूर है यहाँ, क्योंकि इसके बाद पूरा दिन देखोगे ना ऑलमोस्ट इसी लेवल के आसपास मार्केट ने मल्टीपल टाइम सपोर्ट लिया है। देखो यहाँ पे ब्रेकआउट दिया, यहाँ लेवल पे सपोर्ट, यहाँ ऑलमोस्ट लेवल के आसपास सपोर्ट, यहाँ भी दोबारा सपोर्ट, और जैसे ही दोबारा इसे ब्रेक किया फिर कंटिन्यूस फॉल आया, तो ऑलमोस्ट इसी के आसपास दोबारा लेवल बना है मार्केट में। तो वही फर्स्ट कैंडल वाला जो रूल है वो सेम है, फर्स्ट कैंडल से हाई या लो बनता है तो वो बाद में भी आपके काम आएगा। वहाँ पे आप एक लेवल इंट्राडे के लिए मार्क कर सकते हैं और उसे बाद में यूज़ कर सकते हैं। जैसे आज ये लेवल था, 48,800 के आसपास, और वहीं मार्केट में फिर बार बार काम भी हुआ है। लेकिन सबसे अच्छा ट्रेड क्या था, ये चीज़ें तो चलती रहेंगी, सबसे अच्छा ट्रेड था यहाँ बॉटम पे एंट्री और फिर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस जहाँ तक आपको रैली कैच कराए वहाँ तक कैच करो। सिंपल क्लियर ट्रेड था, इससे बेस्ट कोई एंट्री लेवल नहीं हो सकता था 48,625, और गारंटीड किसी ने इस लेवल की बात भी नहीं की होगी। और हम डेली प्रूव करते हैं कि हमसे बेटर लेवल्स आपको और कोई नहीं देने वाला है, और आज भी उसी का एग्जाम्पल है। डे एंड में भी इसी लेवल के आसपास सपोर्ट लिया है, यहाँ एक रेड कैंडल बनी ज़रूर है लेकिन उसमें कंफर्मेशन नहीं है ये कैंडल कि ये कैंडल लेवल से स्टार्ट हो रही है, तो यहाँ पे कंफर्मेशन नहीं थी। तो ये ओवरऑल आज की इंट्राडे मार्केट थी, बेस्ट ट्रेड्स मॉर्निंग में थे दोनों जगह। Nifty bank Nifty में मैंने आपको ग्रुप पे भी अपडेट किया था कि हमारे सपोर्ट्स पे बहुत अच्छे से मार्केट काम कर रही है। Nifty bank Nifty दोनों में ही एग्जैक्टली उन्हीं सपोर्ट से बाउंस बैक आया। तो ये आज की ओवरऑल मार्केट थी। अब कल की डिस्कशन करते हैं कि भाई कल एक्सपायरी है बोथ Nifty bank Nifty की, तो कल क्या हो सकता है, क्या लेवल्स वर्क करेंगे और कैसे आपको ट्रेड्स बनाने, वो बातें कर लेते हैं। इमीडिएट लेवल में कोई डाउट होना नहीं चाहिए। इमीडिएट सपोर्ट 48,625 है, इसमें कोई कोई डाउट होना ही नहीं चाहिए यार। मेजर सपोर्ट लेवल है तो है, हमने तो रिसर्च करके निकाला है तो हम तो फुल कॉन्फिडेंस से कहते हैं, रैंडमली हम कोई लेवल बताते नहीं है। अपसाइड क्या कहा था, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज़ करो, अपसाइड अभी कोई लेवल नहीं बना है, जब बनेगा तो बताएंगे। तो वही चीज़ है, जहाँ बन गया है, जो रिसर्च में हमें लेवल मिल जाता है वो बता देते हैं, जहाँ नहीं है वहाँ रैंडम तो कुछ नहीं बताने वाले हम। तो उसी के अकॉर्डिंग पहला सपोर्ट 48,625 है, उसके बाद 48,400 एंड उसके बाद मैजिकल लेवल 48,165। इसने भी बहुत गजब से काम किया पहले। अब अपसाइड की बात करें तो भाई अपसाइड कहाँ लेवल बन रहा है, क्या 48,800 लेवल है या आज का टॉप यूज़ कर सकते हैं। तो अपसाइड में एक लेवल यूज़ कर सकते हैं, वो है आज का ऑलमोस्ट डे हाई। कल के लिए बता रहा हूँ, डे हाई बना है 48,950 के आसपास। तो ये एक न्यू लेवल कल आप यूज़ कर सकते हैं। ट्रेड वैसे मोस्टली ना, जो ट्रेड बनाने का मौका होगा वो दो जगह है, या तो मार्केट में डिप आए, इस लेवल पे आए हम, जैसे मॉर्निंग में आज आए थे, और यहाँ मार्केट जैसे रिएक्ट करे उसके अकॉर्डिंग ट्रेड बनेगा। अगर लेवल को होल्ड करे तो रैली, और अगर लेवल को कंफर्मेशन के साथ ब्रेक कर दिया तो मार्केट में फॉल। तो सबसे अच्छा एंट्री पॉइंट तो होगा 48,625 के आसपास कि भाई यहाँ मार्केट आए और हमें डायरेक्शन दे कि मार्केट लेवल को होल्ड कर रही है या ब्रेक कर रही है, उसके अकॉर्डिंग ट्रेड बनेगा। और डायरेक्टली अगर अप मूव करने लग गए, मान लो कोई गैप अप ओपनिंग होती है, डायरेक्टली अप मूव करने लगते हैं, तो फिर आपको वेट करना पड़ेगा 48,950 के ब्रेकआउट का, तब ट्रेंडिंग फर्दर Bank Nifty में रैली आएगी। तो सबसे अच्छा ट्रेड तो वही है, 48,625 के आसपास एंट्री मिल जाए। लोअर साइड के लिए भी यही लेवल है और अप साइड के लिए भी यही है, ठीक है। और अगर मार्केट इस लेवल तक आती ही नहीं है, डायरेक्टली अप मूव करने लगती है, फिर वेट करो कि मार्केट 48,950 को ब्रेक करे, तब फिर रैली में एंट्री करना। और टारगेट नहीं है इसके अबाव, इसके above trailing stop loss use करके जहां तक मार्केट रैली कैच कराए कैच करो। कई लोगों को ट्रेलिंग स्टॉप लॉस में डाउट आ रहा है कितना यूज करें, देखो मैं बता देता हूँ 15% यूज करो, परसेंटेज में आप ये अब ऑप्शन का कोई मैं प्राइस नहीं बता सकता कि आप ट्वेंटी रखो या थर्टी रखो, अब वो आपके ऑप्शन के प्राइस पे डिपेंड करता है। मान लो आपने जो ऑप्शन बाय किया उसका प्राइस टू हंड्रेड है, तो टू हंड्रेड का फिफ्टीन परसेंट कितना होता है, थर्टी होता है, तो थर्टी पॉइंट्स का एसएल रख लो। मान लो आपने कोई ऑप्शन बाय किया उसका प्राइस वन फिफ्टी है, तो वन फिफ्टी का फिफ्टीन परसेंट होता है ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव, तो twenty two point five, twenty three का एसएल रख लो। अगर आपने कोई हंड्रेड पे ऑप्शन बाय किया है तो उसका एसएल फिफ्टीन होगा। तो सिंपली परसेंटेज में मैं आपको बता रहा हूँ कि फिफ्टीन परसेंट का ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आपको यूज़ करना है, उसके अकॉर्डिंग आप जो प्राइस बाय करो उसका फिफ्टीन परसेंट निकाल लेना, उसके अकॉर्डिंग आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस सेट कर सकते हैं। होप सेटअप क्लियर है, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं है। ये बात हुई bank Nifty की। अब Nifty की डिस्कशन कर लेते हैं। चलिए Nifty पे आते हैं कि भाई Nifty में क्या करें, डेली न्यू हाइज बन रहे हैं, न्यू लेवल्स बन रहे हैं, तो ट्रेड कैसे बनेगा। अब कल एक्सपायरी है तो कौन से लेवल्स काम करेंगे, फिफ्टीज़ के। तो पहला लेवल यहाँ पे ट्वेंटी टू सेवन हंड्रेड काम करेगा, उसके बाद ट्वेंटी टू सेवन फिफ्टी काम करेगा, उसके बाद ट्वेंटी टू एट हंड्रेड काम करेगा। लोअर साइड सपोर्ट पहला ट्वेंटी टू सिक्स फिफ्टी काम करेगा, उसके बाद ट्वेंटी टू सिक्स हंड्रेड काम करेगा, उसके बाद ट्वेंटी टू फाइव फिफ्टी काम करेगा। यानी क्या दिख रहा है आपको, एवरी फिफ्टीज़ पे लेवल है, ठीक है, एवरी फिफ्टीज़ पे लेवल मार्क करने हैं। ट्रेड की स्ट्रैटेजी एक्सपायरी वाले दिन Nifty में मैंने बहुत क्लियरली आपको बता रखी है कि जहां ओपनिंग हो, मान लो भाई थोड़ी गैप अप ओपनिंग होती है, इन दोनों लेवल्स के मिड में ओपनिंग हो जाती है ट्वेंटी टू सेवन ट्वेंटी के आसपास, ठीक है। उसके बाद क्या देखना है, उसके बाद देखना है कि भाई ओपनिंग के बाद क्या मार्केट अपसाइड लेवल को ब्रेक कर रही है या डाउन साइड लेवल को। उसके नियर बाय जो फिफ्टीज़ के लेवल होंगे, यहाँ ओपनिंग हुई तो ये दोनों फिफ्टीज़ के लेवल है। अगर यहाँ ओपनिंग हो तो कौन से लेवल होंगे, पहला लेवल ये होगा और डाउन साइड सपोर्ट ये होगा। तो ओपनिंग जहाँ हो उसके नियर बाय में फिफ्टी का सपोर्ट लेवल देखना है और रेजिस्टेंस लेवल देखना है, और उसके बाद देखना है कौन सा लेवल मार्केट ब्रेक कर रही है। अगर ओपनिंग के बाद ट्वेंटी टू सेवन फिफ्टी को ब्रेक करते हैं तो भाई अपसाइड फर्दर लेवल ब्रेक हो रहा है तो रैली आएगी, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज करो और रैली को कैच करो। और अगर डाउन साइड का लेवल ब्रेक हो और यहाँ ओपनिंग के बाद ट्वेंटी टू सेवन हंड्रेड ब्रेक हो जाता है तो मार्केट में फॉल आएगा, मार्केट नेगेटिव होगी, नेगेटिव ट्रेंड के लिए ट्रेड्स बनाओ, यही फिफ्टीज़ के लेवल आपके टारगेट होंगे। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज करके यहाँ भी आपको फॉल को कैच करना है। एक्सपायरी वाले दिन Nifty में तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस जरूर यूज करना है। और सेटअप में एक चीज़ है, ओपनिंग देखनी है, उसके नियर बाय के फिफ्टीज़ के लेवल देखने हैं, जिस साइड ब्रेक करे उस डायरेक्शन में ट्रेड बनाओ। होप सेटअप क्लियर है, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं है। अब ये चार्ट्स पे बात हो गई, ऑप्शन चेन डाटा क्या बता रहा है Nifty में, वो भी तो इंपॉर्टेंट है, चलो वो देख लेते हैं। ये देखो इमीडिएट रेजिस्टेंस भाई ट्वेंटी टू सेवन हंड्रेड पे क्लियर रेजिस्टेंस है। One lakh seventy four thousand हुआ है call side, put side eighty seven thousand, तो almost eighty seven eighty eight thousand O I का गैप मिल जाता है। Almost call side double O I है पुट से, तो ट्वेंटी टू सेवन हंड्रेड रेजिस्टेंस है, क्लियर पता लग रहा है। और सपोर्ट की बात करें ट्वेंटी टू सिक्स हंड्रेड पे सपोर्ट मिल जाता है। अब सपोर्ट में आपको ऐसा दिख सकता है कि भाई पुट वालों ने तो अपनी पोजीशंस को कम किया है, फिर सपोर्ट कैसे है? आप अगर कॉल वालों को देखोगे ना, कॉल वालों ने भी पोजीशन में अनवाइंडिंग की है, तो इसलिए अभी भी सपोर्ट है। अगर सिर्फ पुट वाले अनवाइंडिंग कर रहे होते तो वीक सपोर्ट होता, लेकिन अभी भी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है क्योंकि दोनों साइड अनवाइंडिंग हुई है। तो one lakh forty five thousand हुआ है put side, call side sixty two thousand, तो यहाँ भी मोर देन एट्टी थाउजेंड हुआ का गैप है, तो मेजर सपोर्ट ट्वेंटी टू सिक्स हंड्रेड है। तो एज पर ऑप्शन चेन ये मार्केट की रेंज है, जब ये रेंज ब्रेक होगी तो मार्केट में ट्रेंडिंग मूव आएगा। ठीक है, ये सिंपल क्लियर सेटअप है। ये हंड्रेड पॉइंट्स की रेंज है, जब ये रेंज ब्रेक करेगी मार्केट Nifty में तब मार्केट में ट्रेंडिंग मूव एक्सपेक्टेड है और फिर उसी डायरेक्शन में आपको ट्रेड्स बनाने हैं। वैसे सिमिलर जो हमने चार्ट्स पर सेटअप डिस्कस किया है वही आप फॉलो कर सकते हैं, वही सेटअप काम करेगा Nifty में भी, bank nifty में भी। ओवरऑल बहुत अच्छे से मार्केट लेवल्स पे तो काम डेली कर ही रही है, वो मोर देन थ्री ईयर से आप देख रहे हो, आज भी कोई नई बात नहीं है। तो वही लेवल्स आपको मार्क करने हैं, यूज़ करने हैं। इसके अलावा लाइव मार्केट में कुछ अलग से होगा तो वो जो हमारा फ्री टेलीग्राम ग्रुप है वहाँ मैं बता दूंगा। कोई कॉल टिप्स हम देते नहीं है, वहाँ पे कोई न्यू लेवल बन रहा होगा तो वो मैं आपको ज़रूर बता दूंगा, वो आप ज्वाइन कर सकते हैं अगर करना चाहे तो, बिल्कुल फ्री है। बस एक चीज़ का ध्यान रखें, हमारे नाम से कोई भी पेड सर्विस अगर बेची जा रही है तो वो फ्रॉड और फेक है। हमारा चैनल बिल्कुल फ्री है और वो टिप्स और कॉल्स के लिए नहीं है। कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट होती है मार्केट में तो वो मैं वहाँ कर देता हूँ। हमारा सारा फोकस आपकी लर्निंग की तरफ है, डेली वीडियोस के थ्रू भी और जो हमारा फ्री ग्रुप है उसके थ्रू भी हम यही कोशिश करते हैं कि आपको कुछ सिखा सके और आप कुछ लर्न कर सके। तो होप कल के लिए Nifty bank Nifty दोनों का ही सेटअप क्लियर है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना एंड जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या कर रहे हो यार, सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें।